हम राम भक्त उस हनुमान की गाथा गाते हैं आवन कथा सुनाते हैं वीरों की वीरी महावीर क्या क्या कर जाती हैं हम कथा सुनाती हैं गोतम रिशिने अंजनी मा को शाप देया भारी प्रोधित होकर बोले बनोगी मा तुम कुमारे सुनकर अंजनी माता ने था मन में प्रणिये लेया अपने आपको बंद उन्होंने एक गुपा में किया मिलू न मैं बार वो फिर कैसे हो पाएगा गोतम रिशिनी दिया शाप वो बिर्थ ही जाएगा करने लगी घोर तप अंजनी पी ना खाए एक हिछितर था उस गुपा में जिससे हवा आ जाए पर हूनी होकर रहती कोई रोक न पाती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावीरी क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है भसमा सुर्दानों था जब शिव के पीछे आया विष्णों जी ने मोहिनी रूप मियंपर पहुँचाया कहने लगे शिव विष्णों जी से संभो कैसे हुआ विष्णों बोले मोहिनी रूप था मैंने बना रहा बोले शंकर विष्णों जी से भेद मुझे बत लाओ जिसने मोहरिय वसमा सुर को रूप मुझे दिखला भोले ने कोई विष्णों जी का तरक नहीं माना आखिर विष्णों जी को फिर बड़ा मोहिनी रूप में आना देख मोहिनी रूप वो का मतुर हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वीरे महावीर क्या क्या कर जाते हैं हम कथा सुनाते हैं देख मोहिनी रोप हो गए भोले काम में चों देखा ब्रम्हा जीने भोले हो गए विंदो दों बोले ब्रम्हा है कमलापती ये क्या तुमने किया भोले जी को कर दिया मोहित बड़ा अलग हुआ लेकर बास के पूंगी में विंदो दिया उसमेडा कहा प्रयोग में लाया जाए मन में हुआ मला गोतम रिश को शाप याद फिर ब्रम्हा को आया अंजनी को है शाप ये भोले को भी वत लाया लेविंदो पुंगी में भोले फिर चल जाते हैं आवन कथा सनाते हैं वीरों के वीरे महावीर क्या क्या कर जाते हैं हम कथा सनाते हैं पहुच गए भोले वहाँ जह थी हैं अंजनी की कुटिया गुफा ध्वार पे जाके भोले ने अलख जगा दिया भीतर गुफा से अंजनी ने दे भोले को आवा कौन तपसी आया है मेरी ध्वारे पियार कहने लगे के भोले जोगी मैं हुझन मौका प्यास लगी देवी मुझको पानी दो पिला कहने लगी अंजनी की मैं बाहर ना आती हूँ गोतम रिशिका मिला शाप मैं उससे डरती हूँ प्यास लगी मुझको ये भोले फिर बतलाती हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती हैं हम कथा सुनाते हैं बोली गुफा छेत्र में मैं डॉलोंगी धंधा पानी पेले ला तुम हे ओगी गर तुमको प्यास बुझानी कहने लगे हम ऐसे किसी का करते ना जल पा पहले देंगे देख्षा तुमको सुनो लगा करका अंजनी माने गुफा छेत्र में कान जुला दिया कुंगी ने जो विंदो था भोले ने फूक दिया बोली अंजनी ओगी क्यों किया छल तुमने बतल लाओ होगा ये सश्मी पुत्र देविये तुम ना घवराओ दिवर्दान अंजनी को के लाश को जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वीरे महावीर क्या क्या कर जाते हैं हम कथा सुनाते हैं अंजनी माता फिर तो बैठे के करने लगई ध्यान कपल मुनी का शाप वना उनके लिए है वर्दान गरभ में अंजनी के जो पल रहिश्य की धरोहर थी जनम से पहले पढ़ गए किन्त छभी एक बान रखी शुभ मंगलवार का दिन था जिसमें जनमे थी हनुमान जनम से ही ते जस्वे बालक और बड़े बलवान पर ना अपनी छाती का उन्हें दुध पे लाया था भूक लगे तो खाने को फल लाल बताया था समझ कि फल वो सूर्य देव को ही खा जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वेरे महावीर क्या क्या कर जाती हैं हम कथा सुनाते हैं निगल गए जो सूर्य देव को छा गया था अंधेंकार तीनों लोकों में मच गए थे फिर तो हाहा कार राहू ग्रह फिर इंद्रदेव के पास में थे आयें बाल रूपी हनुमान के पास में समी देव फिर आयें बिनती करनी लगे की कर दो सूर्य को आजा हाँ हनुमान ने एक सुनीना देवों के पर्यार इंद्रदेव नी गोध में आकर कर दिय वज प्रहार मुर्छत हो गये हनुमान जी खाकर गिरे पचार सारी दीवी दीव बड़ी चिंतित हो जाती है पावन कथा सुनाती है वीरों की वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है पवन देव ने देखा के हनुमान हुए बेहों क्रोध में भर के पवन देव ने बेग लिया थारों रुक गया वेग पवन का सिष्टी हो गए थी व्याकुल बिना पवन के जीव मात्र का जीना है मुश्किल पवन देव के सामने जोडे सब देवों ने हाँ इंद्र देव ने माफी मागे तब जबनी है बाग बच्र देह का अनुबान को मिला था वरगदान बच्र देवता तभी कहलाए जाते है हरुआ राम भक्त की नाम से भी जाने जाते हैं पवन कथा सुनाते हैं वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती हैं हम कथा सुनाती हैं एक दिन फल खाते खाते जंगल में आए रिशी पूत्रों के देखी कुतिया मन में हर चाएं रिशी पूत्रों को अनुबान ने खिलते पाया था उचल कूद कर बजरंगी ने खूब डराया था आए रिशी तो अनुबान से करने लगे शिकायत बोले रिशी क्यों डरा दिये हैं मालर ये बारक आज के बाद तु ऐसे शरारत करना पाओगे कितनी शक्ती है तुम्में ये भूले ही जाओगे पर आजाई याद तब कोई याद कराते हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती हैं किश किंधा पर भत पर फिर तो हनुमान आये गौरर राज सुग्रेव के दल में आकर हर शाये उधर है ओ ध्यानकरी में शीरामन जन्म ले आहां राजा दशरत के घर में फिर मंगल गान हुआ धोलेने सोचा के देखो नारायन कारू पड़े जरूरत हनुमान की लिया सुग्रेव से पूच हनुमान से वोले शंकर मैं तो बनू मदारी नाच नक्षाओ तुमको वैसा देखे नगरी सारी चन्द की आयोध्या शीरी राम की दर्शन पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वीरी महावेरी क्या क्या कर जाते हैं हम कथा सुनाते हैं बने मदारी शिव शंकर और हनुमान बाहन है गली गली में घूम घूम के खेल रहे थी कर चर्चा हो गई नगर में सारी एक मदारी आया आज कलक ना देखा हमनी ऐसा खेल दिखाया बोले राम के मैं भी देखो फिल मदारी का आले का यही मकसद था भोले थी पुरारी का आगर बार में बोले ने फिर ऐसा डमरु बजाया नाच नाच के वजरंगी ने अपना केले दिखाया शिरी राम प्रभू फिर उस बानल को लिना चाहती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है खेले दिखा कर चले गए थी अपना भोली ना बानर चहिए मुझको भी ये रामन किया विला खाना पीना छोड़ दिया बड़ी जिद रहे थे कर भीचे सेनिक राजाने फिर लाने को बार दूर दूर लिया कोज मदारी बनर ना पाई बहलाने को राजाने कई बानर मंगवाई राम प्रभू को कोई भी बानर पसंद ना आया चहिए वो ही बानर उस दिन जो था दिखलाया राजा दशरत मंत्री को आदेश सुनाती है बावन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावी क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है बोले राजाए मंत्री चाहिए खो जो चारो दिशा कहा गया ओ बानर दो तुम मुझे खोज कर ला खोजते खोजते मंत्री भी फिर किस किंधा आए गानर राज सुब्रीव ने देखा तो बड़े हरशाए धन्य भाग है मेरे जो इस नगर में किया प्रवेश कहो आयो ध्या नगरी से क्या लाए हो आदेर सारा हाल तो मंत्री जी ने उनको दिया सुना हाल फनो मान को फिर सुग्रीवन तुरत ही लिया वोला जाओ आयो ध्या नगरी में आदेश सुनाती है आवन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है लेके आयो ध्या नगरी में जब वानर को आए राम प्रभू ने देखा तो वो फूले नहीं शिरे राम ने अनुमान को सीन लिया लगा भक और भगवान का फिर है मधर मिलन हुआ अनुमान बोले चरणों से दुर नहीं जाना बोले राम की नर्वन के हम लीला है दिखलाना आएंगे हम किश किंधा तो होगा मिलन वहीं बिना मदद के तेरी काम मेरा कोई सफल नहीं राम की काज समार निका शीष हो पाती है बावन कथा सुनाती है वीयों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है लेकि आशिरवाद लोट कर वो आ जाती है सीता खोज में राम लखन पर बत पियाती है कीशो ग्रीव समित्र तार अपना करज ने भाया माली काकि अवद और फिर राजा सुग्रीव बनाया लेवा नर भालू सी नावो सी अखोज नी ही आए परसो जोजन कासा गर कोई भी लाग ना पाए जामवंतनी अनुमान को वलका याद कराया लागा स्तागर शिरी राम का आशिरवाद जो पाया मिली लंकिनी उसको घूसा मार गिराती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है लंका नगरी में उत्रें जब रामभक्त हनुमान शिरी राम का शब्त सुना तो हुवे भड़े हैरा कोन है रंका में ऐसा जो शिरी राम जपता है राम प्रभु का भक्त यहां है कुछ ऐसा लगता है भक्त विविशन था वहारा ओवन का छोटा भाई अनुमान जो मिले तो सारी बाते थी बतलाई अशोक वाटिक में बैठी है वो सितामाई पहुच गए हनुमान वहा माता दीद खलाई राम प्रभु की मुद्र का हनुमान गिराते है बावन कथा सुनाते है वीरों की वीर वो महावीर क्या क्या कर जाते है हम कथा सुनाते है देख के मुद्री से तामा की आखी वरस गई कौन दूत शिर राम का है देखन को तरस गई कूद पेड सी तुर्त सामनी आ गई हनुमान अंत निकट है रामन का ही माना हो परशान कुशल चेन फिर पूछ के बोली मैं तो फल खाऊंगा जो आज्या हो ही माता मैं भूख मिटाऊंगा बोली माता है हनुमत है आ क्या तुम जाओ भरो पेट अपना जितनी है एक्षा फल खाऊंगा फल खाने को हनुमान फिर बाग में जाते है आवन कथा सुनाते है वीरों की वीर वो महावीर क्या क्या कर जाते है हम कथा सुनाते है जी भर के फल खाए और फिर सारा बाग उजाडा आए दानों रोकने तो उन्ही मार के गदा पछाडा दरबारों में हो गई चर्चा ऐसा बानर को हनुमान ने मार गिराए सामने आए जो पुत्र बलशाली अक्षे रावण ने भेज दिया हनुमान ने पल न लगाई बध उसे का भी किया प्रोध ने भर की मेघनाथ फिर बाग में थाया पेश चलीना उसकी तो ब्रम्हास्ट चलाया था ब्रम्हास्ट निफस कर ब्रम्हाजी का मान वढ़ाती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीर ये महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है आदर बार में हनुमान ने रावन को समझाया एहनकार में चूर था रावन पुलता क्रोध दिखाया बद करने को हनुमान का दुष्टों जब बोला बोले विवीशन हे भ्राता ये देगा नाशोभा बोला रावड इस बानर को सबक सिखाएंगे पूछ है प्यारी बानर को हम उसी चलाएंगे इतना सुन के हनुमान ने अपनी पूछ बढ़ाए कोटे गजले के कपड़ा फिर पूछ में आग लगाई सुने की लंका नगरी को राख बनाती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीरे महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है दूधो करके जल गई लंका देखे रावड खड़ा क्यूं थोड़ा उस बानर को अपसोस हुआ है बड़ा साकर तटानो मान ने अपनी पूछ बोझाई घूटी बूद पसीने के एक मचली ने खाई चमतकार हुआ ऐसा उस मचली कुर का गरब हुए बलशाली पुत था जिनका नाम मगरत पजड़ हनुमाल लेने आग्या आगई सिता के पास अपनी चूड़ा मनी निशानी दी सिताने खाई लेकी चूड़ा मनी बोरा मादल में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं वीरों के वीर ये महावीर क्या क्या कर जाते हैं हम कथा सुनाते हैं वानर सीना सहित राम लंका नगरी आएं कितने दानों हनमानने पल में मार गिराएं जब लक्ष्मण और मेखनात में युध हुआ भारी मुर्चत हो गए लखन लाल ऐसी शती मारी शिरी राम फिर लखन बेरह में करने लगे वेलाव सुर्यों दे से पहले लाए संजीवन थे आप कहने लगे शिरी राम के भाई हो तुम भरत समान अजर अमर होनी का तुमको देता हूँ वरदान लंका विजय करके फिर सारे खुशी मनाते हैं पावन कथा सुनाती हैं वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती हैं हम कथा सुनाते हैं लंका विजय के साथ आयोध्या लोट के सब आएं शिरी राम ने खुश हो कर उपहाल थे दिलवाएं सीता जी ने हनुमान को दी मोती माला तोड के माला फिर दातों से उसे चबा डाला देख देख सब हनुमान का करने लगे उपहाँ तोड दी मोती की माला आखिर वानर है जात जिसमें सीता राम नहों वो मेरे आई क्या का ताना दिया विवेशन ने क्या तुझ में भी है राम भाड किसी नासी आराम का दर्श कराती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है ऐसे राम भगत है बाबा ये बजरन बली भगत शरण में जो आते करते सब की भली शिरी राम की नाम का होता जहां भी है गुडगा अनो मान जहां राम मिलेंगे राम जहां हनो मान हे बजरंग बली हम पे भी क्रिपजरा करो मान भूल समझ के गलती सारी एक्षमा करो जोती थी वारी शरण तुम्हारी संगुल शन भैया फोज सुरेश की हे बजरंगी पार करोन या सुबह शाम चरणों में तेरे शीस जुकाती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है हम राम भक्तु सुनुमान की गाथा गाती है पावन कथा सुनाती है वीरों के वीरी महावीर क्या क्या कर जाती है हम कथा सुनाती है